और क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ। आप लोग कैसे हो? आज shweta paak kala में बना कच्चे आम के द्वारा तैयार rasam recipe जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगी। एक बार आपने इस तरीके से कच्चे आम की रेसिपी को बना के तैयार कर लिया तो ये रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। थोड़ी सामग्री कम समय के द्वारा बन के तैयार हो जाती है। गर्मियों के सीज़न में कुछ कम मसाले वाला खाना हो पर तीखा, चटपटा और खट्टा खाने का मन किया तो एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। कम मसालों के द्वारा और पूरी तरह से हेल्दी बन के तैयार होगी। चलो दोस्तों, हम आप इसको मिलकर बनाना शुरू करते हैं। कच्चे आम के द्वारा तैयार rasam recipe. इस रेसिपी को बनाने के लिए 300 ग्राम हमने कच्चा वाला देसी आम लिया है जो थोड़ा सा ज़्यादा खट्टा होता है और इसी के द्वारा इस रेसिपी को बना के तैयार करेंगे। सबसे पहले मार्केट से लाने के बाद आम को हमने लगभग दो घंटे के लिए पानी के अंदर डाल के रख दिया, जिससे आम के अंदर की जो गर्मी होती है वो पानी के द्वारा बाहर निकल जाती है। इसके द्वारा फिर आप किसी भी रेसिपी को बना के तैयार करेंगे उसका स्वाद भी बहुत अच्छा रहेगा और ये आपकी हेल्थ के लिए भी अच्छा रहेगा। और इस तरह देखिए सारे पीस आम को हमने छील के तैयार कर लिया। छीलने के बाद इसको दो बार अच्छी तरीके से पानी से धुल के साफ कर लेते हैं। इस तरीके से देखिए तीनों पीस आम तैयार हो गया। अब इन आमों को हमने छोटे-छोटे टुकड़े में कट करके तैयार कर लेना है। आम के अंदर जाली पड़ गई है तो हमने पहले बड़े टुकड़े में काट के तीनों पीस आम को तैयार कर लेना है। इसी प्रोसेस के द्वारा बचे हुए आम के अंदर से भी हमने पूरे गुदे वाले हिस्से को निकाल के तैयार कर लेना है। गुठलियों को साइड में रख देते हैं। इस तरह देखिए तीनों पीस आम को हमने कट करके तैयार कर लिया है। अब हमने एक पैन ले लेना है और पैन के अंदर पूरे आम को डाल देते हैं। आम को कट करने के बाद इसको हमने नहीं धुलना है क्योंकि पहले ही हमने धुल के साफ कर लिया। पूरे आम को हमने पैन के अंदर डालने के बाद लगभग 200 सौ एम एल के करीब इसके अंदर पानी डाल दिया कि जिससे आम अच्छी तरीके से डूबा रहे। अब इसको हमने गैस पे रख देना और गैस की फ्लेम को मीडियम कर देते हैं। जब इसके अंदर उबाल आ जाता है तो गैस की फ्लेम को लो कर देते हैं और इसको लगभग पाँच मिनट तक पका के तैयार कर लेते हैं। सीजन वाला आम है तो इसको पकने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता और ये झटपट पक के तैयार हो जाता है। इस तरह से देखिए आम तैयार हो गया। एक पीस आपको निकाल के दिखा देते हैं। हमने गैस की फ्लेम को बंद कर देना है, इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं। इधर एक मिक्सी के जार के अंदर हमने एक टेबलस्पून ZEERA और आधी टेबलस्पून काली मिर्च को लिया था। इसको दरदरा पीस के तैयार कर लेते हैं। काली मिर्च और ZEERA को डालते समय वीडियो शूट नहीं हो पाई थी। उसके बाद इसके अंदर तीन से चार पीस हरी मिर्च को डाल देते हैं, आधा से एक इंच अदरक के टुकड़े को डाल देते हैं। इसके अंदर हमने चौथाई टेबलस्पून हल्दी पाउडर डाल दिया और ढक्कन लगा के इसको भी मिक्सी के जार के अंदर एक बार चला लेते हैं। अभी इसको पीसते समय हमने पानी का उपयोग बिल्कुल नहीं किया। इस तरह देखिए इसको पीस के तैयार कर लिया। अब जो हमने कच्चा वाला आम पका के रखा था इसको रखे हुए भी लगभग 10 मिनट हो गया है। एक मथनी की सहायता से या मैशर की सहायता से आप इसको अच्छी तरीके से मैश कर लीजिए। आप चाहें तो मिक्सी के जार के अंदर भी इसको डाल के मैश कर सकते हैं, पर इस तरह से मैश करके बनाएंगे मथनी के द्वारा तो इसका स्वाद बिल्कुल अलग होता है। इस तरह देखिए पूरे को हमने मैश करके तैयार कर लिया। अब इसके अंदर लगभग आधा लीटर पानी को डाल देते हैं।
इसको अच्छी तरीके से मिला लेते, बाद में ज़रूरत लगेगी तो थोड़ा सा पानी इसके अंदर और डाल लेंगे। गैस पे हमने एक पैन रख दिया, पैन गर्म हो गया। तो पैन के अंदर लगभग एक से डेढ़ टेबल स्पून सरसों का तेल डाल देते हैं। जब तेल अच्छी तरीके से गर्म हो जाता है, आधा टेबल स्पून इसके अंदर हमने राई को डाल देना, आप चाहें तो जीरा भी डाल सकते हैं। साथ ही साथ एक बड़ा दाना सरसों का इसके अंदर हमने हींग को डाल दिया। ये देसी वाली हींग ही, इसलिए हमने थोड़ी मात्रा में डाला। अगर पाउडर वाली हींग हो तो आप एक पिंच के करीब इसके अंदर हींग को डाल सकते हैं। दो हरी मिर्च और दस से बारह करी पत्ता इसके अंदर डाल देते हैं। अब जो हमने जार के अंदर मसाला पीस के तैयार किया था उसके अंदर थोड़ी सी पानी को डाल के मसाले को इसके अंदर डाल देते हैं। पैन के अंदर तड़के के साथ इसको अच्छी तरीके से मिला देते हैं और जार के अंदर थोड़ा सा पानी हमने और डाल दिया, पर थोड़ा सा पानी ज़्यादा पड़ गया। दो मीडियम साइज़ के टमाटर को हमने छोटे टुकड़े में कट करके तैयार करते पूरे टमाटर को इसके अंदर डाल देते हैं। स्वाद के अनुसार आधा टेबल स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा हमने सादा नमक डाल दिया और चौथाई टेबल स्पून के करीब इसके अंदर हमने काला नमक डाल दिया। काला नमक ज़रूर डालिएगा, इससे इस रेसिपी का स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। मसालों के साथ इसको अच्छी तरीके से मिला देते हैं। कवर करके गैस की लो फ्लेम पे इसको पाँच मिनट तक हमने पका के तैयार कर लेना है। पर बीच में आप एक से दो बार इसको ज़रूर चला दीजिएगा और इसको पकते हुए लगभग पाँच मिनट हो गया है। मसाले अच्छी तरीके से भुन के तैयार हो गए, टमाटर भी सॉफ्ट हो गया। अब जो हमने आम का घोल बना के रखा था, पूरे घोल को इसके अंदर डाल देते हैं। डालने के बाद इसको अच्छी तरीके से मिला लेते हैं। इस रेसिपी को अपने चावल के साथ बना के तैयार किया तो पानी की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसको हमने कवर कर देना है और गैस की फ्लेम को मीडियम कर देते हैं। दोबारा से इसके अंदर उबाल आ गया। उबाल आने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देते हैं और इसको ढक के लगभग पाँच मिनट तक पका लेते हैं। बहुत ज़्यादा इसको मत पकाइएगा। इस तरह देखिए पकते हुए पाँच मिनट हो गया। एक बार इसको अच्छी तरीके से मिला दिया। ऊपर से थोड़ा सा धनिया पत्ता और दो से तीन हरी मिर्च इसके अंदर हमने डाल दिया। आप चाहें तो रेड चिली पाउडर या लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। इस तरीके से देखिए कच्चे आम का रसम बन के तैयार हो गया। इसको चावल के साथ आप इंजॉय करिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती, वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। स्वाद के साथ साथ सेहत का पूरा ध्यान रखिए, हेल्दी बनाइए, हेल्दी खाइए। आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारे वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।